हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम Vishal है and welcome to my channel programming with Vishal. Friends, हमारा जो आज का वीडियो है वो हमारी जो लॉजिक बिल्डिंग की हम लोगों ने सीरीज स्टार्ट करी है उसका फिफ्थ वीडियो है। और आज के वीडियो में फ्रेंड्स हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कि अगर आपको Fibonacci की सीरीज को प्रिंट करना हो तो किस तरीके से आप उसे कर सकते हैं। तो ये जो सीरीज की हम लोग बात कर रहे हैं, ये सीरीज बेसिकली कुछ इस तरीके से होती है कि हमारे पास ये कुछ नंबर हैं 0 1 1 2 3 5 8 13 21 34, ये आगे चलता रहेगा। तो ये सीरीज कुछ इस हिसाब से बनती है कि फर्स्ट के जो दो नंबर हैं वो 0 और 1 है। जब मैं इन दोनों को ऐड करूंगा तो मुझे ये नंबर मिलेगा, जब मैं इन दोनों को ऐड करूंगा तो मुझे ये नंबर मिलेगा, इन दोनों को ऐड करके ये मिलेगा, इन दोनों को ऐड करके ये मिलेगा, इन दोनों को ऐड करके ये मिलेगा, और इसी तरीके से जो हमारी सीरीज है यहाँ पे चलती रहेगी। तो इसको बेसिकली हम लोग जो बोलते हैं वो बोलते हैं Fibonacci की सीरीज। अब अगर ये सेम सीरीज आपको PHP के थ्रू बनानी है तो किस तरीके से आप उसे बना सकते हैं। रियलिटी में बताऊं तो बहुत सिंपल प्रोग्राम है, लेकिन अगेन थोड़ा सा लॉजिक लगेगा इसमें। कैसे हम लोग इसे बना सकते हैं? सबसे पहला काम कि हम लोग एक वेरिएबल इनिशियलाइज कर सकते हैं। Let's say n is equal to 0 initialize करा मैंने। तो यहां पे हम लोग n सबसे पहले हम लोगों ने 0 ले लिया। अब इसके बाद हम लोग ये बोलेंगे कि जो हमारी सीरीज है वो कहां से स्टार्ट हो रही है। तो मैंने बताया कि जो मेरी सीरीज है वो 0 से स्टार्ट हो रही है। लॉजिक क्या लगता है कि फर्स्ट दो नंबर को लेके हम लोग इनका जो सम है वो इसमें डालेंगे, फिर जो उसका आउटपुट आया उसको लास्ट वाले वेरिएबल में ऐड करेंगे, फिर जो उसका आउटपुट आया उसको ऐड करके तीसरे वेरिएबल में डाल देंगे, और इसी तरीके से हमारा जो डेटा है चलता रहेगा। या एक तरीके से आप इसे बोल, बोलो तो आप स्वैपिंग भी बोल सकते हो यहाँ पे, जो हम लोग करने वाले हैं। एक वेरिएबल मैंने बना लिया यहाँ पे n is equal to 1, और एक और वेरिएबल या फिर एक बना लेते हैं n1 और एक बना लेते हैं n2। दो वेरिएबल तो मुझे बनाने ही पड़ेंगे डिफॉल्ट इनके लिए, और इसके बाद मेरा एक और वेरिएबल आ जाएगा जहां पे मैं सम जो होगा इनका वो स्वैप करके डालूंगा। लेट से हम लोग बोल देते हैं इसे x, डॉलर x। इसके अंदर खाली मेरा जो सम है इनका वो आएगा। अब हम लोगों को यह भी देखना पड़ेगा कि हमें कितने नंबर तक चलना है Fibonacci की सीरीज के लिए। तो मैं यहां पे एक वेरिएबल इनिशियलाइज कर देता हूं, let's say limit is equal to 5, मतलब मैं फर्स्ट 5 जो Fibonacci के नंबर है वो निकालना चाहता हूं। चलेंगे कोड में, लूप चलाएंगे, एक फॉर लूप चलाया, हमने बोला i is equal to 0 से लूप स्टार्ट करेंगे और यहां तक लूप को लेके जाएंगे, डॉलर आई को प्लस प्लस कर देंगे। इसको मैं इधर कर देता हूं।
आ, कुछ गड़बड़ कर दिया शायद मैंने। इस तरीके से हम ये जो लूप है इसे चला लेते हैं। इसको इनफैक्ट इक्वल टू भी कर लेते हैं हम लोग यहाँ पे। अब ये जो लूप हम लोग यहाँ चला रहे हैं, अब हम क्या करते हैं, सबसे पहले तो जहां से हमारी Fibonacci की सीरीज स्टार्ट होने वाली है उसे प्रिंट कर देते हैं। तो अब ऑब्वियस सी बात है कि जो Fibonacci की सीरीज की हम लोग बात कर रहे हैं कि वो कहां से स्टार्ट होने वाली है, तो वो तो ऑब्वियस सी बात है कि यहां से स्टार्ट होने वाली है। तो मैं सबसे पहले तो यहां पे आउटपुट डाल देता हूं, N1 का आउटपुट डाल देता हूं यहां पे कि जीरो तो हमारा यहां पे रहेगा ही रहेगा। नीचे आ जाते हैं। अब यहां पे हम लोग ये जो मेरे नंबर हैं इन दोनों का सम लेके एक तीसरे वेरिएबल में डाल देंगे और उसके बाद जो सम आया उसको हम लोग आपस में स्वैप यहां पे कर सकते हैं। किस तरीके से, अभी एक बार हम लोग उसे देखते हैं। तो यहां पे मैंने बोला dollar N one is equal to dollar N one is equal to जो मेरा ये वेरिएबल है N one plus N two. हम लोगों ने जो डॉलर एन वन है उसको लिया और उसमें ये नंबर को ऐड कर दिया। इसके बाद जो हम लोगों ने ऊपर वेरिएबल बनाया था N2, अब वैल्यू यहां पे स्वैप कर लेंगे। N2 जो मेरा वेरिएबल है, इस N2 के अंदर मैं वैल्यू डाल देता हूं जो हमारा थर्ड वेरिएबल हमने ऊपर बनाया था, यानी कि x2 को, x1 को, सॉरी, जो x सॉरी हमने यहां पे बनाया था, और जो x है इसके अंदर मैं वैल्यू डाल देता हूं ये वाली, ये हमने यहां पे डाल दिया और इसको भी बाहर की जगह पे अंदर इधर ही प्रिंट करा लेते हैं एक बार। जो करा, एक बार मैं आपको इसको रन करके दिखाता हूं। चलते हैं, रन करते हैं। लाइन नंबर फाइव में बेसिकली कुछ एरर आ रहा है। फाइव में एरर ये आ रहा है कि सेमी कोलन मिसिंग है। चलेंगे, रीलोड करेंगे और इनफैक्ट एक काम करेंगे कि ये लूप खत्म होने के बाद यहां पे एक बी आर भी मार देते हैं, बी आर कर देते हैं इसे इस तरीके से, रीलोड करेंगे तो फर्स्ट जो हमारे पास यहां पे सीरीज के नंबर है वो आ गए। कॉपी करेंगे इसे और ये हम लोगों ने सीरीज बनाई थी, क्या ये इससे मैच करता है? Zero one one two three five. इसको हटा सकते हैं क्योंकि फर्स्ट नंबर निकालने थे। लेट से मैं इसे टेन कर देता हूं। तो अब आप यहां पे देख सकते हैं zero one one two three five eight thirteen twenty one thirty four, यही आपकी सीरीज थी। और बड़ा करना है, बस यहां पे टू कर दो।
तो ये क्या करेगा कि जो भी नंबर ला रहा है, ये दोनों तो डिफॉल्ट नंबर हैं आपके, इन दोनों का सम इसमें डाला, फिर इन दोनों का सम इसमें डाला। मैं थोड़ा स्क्रीन जूम कर देता हूं। इन दोनों का सम इसमें डाला, इन दोनों का जो सम है ये आया, फिर इन दोनों के सम से ये आया। तो यहां पे हमने क्या करा, वेरिएबल हमारे इनिशियलाइज करे, लिमिट से हमें पता चल रहा है कि हमें कितना डेटा निकालना है, और उसके बाद हम लोगों ने यहाँ पे फॉर लूप चला दिया। फॉर लूप पे हम लोग क्या कर रहे हैं, अगर आप एक तरीके से देखें तो, तो हम लोग यहाँ पे इनका सम ऐड करते हैं पहले के दो डिजिट का, और उसके बाद जो सम आता है उसको एक वेरिएबल में हम लोग यहाँ पे हमारे असाइन कर देते हैं। ये वही वेरिएबल है जो हम लोगों ने यहाँ पे थर्ड वेरिएबल को बना के रखा था। तो इस तरीके से यहाँ पे जो स्वैपिंग है हमारी चल जाती है। ये जो लिमिट आ रही है, अगर आप ये फॉर्म के थ्रू लेना चाहते हैं कि मतलब हम ये बताना चाहते हैं कि हमें कितने नंबर यहाँ पे निकालने हैं, तो उसके लिए फॉर्म बना सकते हैं। तो मैं इसको पोस्ट कर देता हूं, इस फॉर्म को यहां बंद कर देते हैं और एक ले लेते हैं इनपुट टाइप टेक्स्ट, एक नेम ले लेते हैं नंबर, और इसको रिक्वायर्ड कर देते हैं। एक यहाँ पे इनपुट टाइप ले लेते हैं हम लोग सबमिट, इसका भी एक नेम ले लेते हैं सबमिट। जब भी सबमिट के बटन पे क्लिक होगा तो हम लोग इधर आ जाएंगे, if is set dollar underscore post submit, और ये जो पूरी की पूरी कहानी है ये एग्जीक्यूट कर देंगे। बस जो हम लोगों ने लिमिट वाला वेरिएबल बनाया था ये अब हमारा पोस्ट से आ जाएगा और इसको कर देंगे नंबर। फायदा क्या होगा, अब हम लोग यहां बताएंगे लेट से फर्स्ट टेन डिजिट निकाल के दे हमें, टेन नंबर निकाल के दे। हमने बोला इस तरीके से अब हम इसको यहां पे बोल देंगे। हमने बोला लेट से फर्स्ट फाइव नंबर निकाल के दे, लेट से फर्स्ट हंड्रेड नंबर निकाल के दे। तो ये फर्स्ट हंड्रेड जो हमारे नंबर होंगे उन्हें हमें निकाल के दे देगा। बहुत बड़ा नंबर हो गया इनफैक्ट ये, इसको ट्वेंटी वन कर देते हैं, एक पेज में आ भी जाएगा। सो, इस तरीके से आप फ्रेंड्स Fibonacci की जो सीरीज है वो बना सकते हैं PHP में। सेम कोड को किसी और लैंग्वेज में भी चलाएंगे तो लॉजिक आपका ये जो है वो वेरिएबल को स्वैप करने का बेसिकली है। इस तरीके से आप इसे बना सकते हैं। इंटरव्यू पॉइंट ऑफ व्यू से ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि ये सब लॉजिक बिल्डिंग के लिए यूज होता है। तो अगर आप इसको बनाएंगे तो आपके लॉजिक थोड़े से स्ट्रांग होंगे और अगर आपसे इंटरव्यू में किसी ने पूछा तो आप उसका आंसर दे पाएंगे। तो फ्रेंड्स ये था हमारा आज का वीडियो। आई होप जो मैंने आपको एक्सप्लेन करा है आपको समझ में आया होगा। कोई क्वेश्चन है तो प्लीज वीडियो के कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए। वीडियो अगर पसंद आया तो फ्रेंड्स प्लीज उसको लाइक और शेयर जरूर करिएगा। चैनल अगर आपने हमारा अभी तक Subscribe नहीं किया है तो प्लीज उसे Subscribe कर लीजिए। Thank you.